Welcome back to my channel study talks friends. आज हम बात करेंगे स्वच्छता में बाधा निरक्षरता, कि हमारे देश में जो स्वच्छता नहीं हो पा रही है, ये जो मतलब हमारा देश swacch Bharat abhiyan के अंतर्गत चल रहा है, बट अभी भी कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर पूरी तरह से स्वच्छता नहीं है। तो ये एक टॉपिक है स्वच्छता में बाधा निरक्षरता, उसके ऊपर मैं आपको एक ऐसे बताऊंगी, यानी कि इसका जो ये लाइन है इसमें कि ये क्यों है कि मतलब जो निरक्षर लोग हैं, जो पढ़े लिखे नहीं हैं, उनके ये बात समझ में नहीं आती कि स्वच्छता अगर होगी तो बहुत फ़ायदा होगा, अगर गंदगी होगी तो उससे बहुत नुक्स-, नुकसान होते हैं और देश का जो विकास है वो भी अच्छे से नहीं हो पाता है। तो हम इसके बारे में देखेंगे। फर्स्ट है हम सॉरी स्टार्ट करते हैं। हमारे देश के विकास में बाधा पहुंचाने वाली समस्याओं में से एक मुख्य कारण गंदगी है, क्योंकि इसके कारण लोग हमारे देश में आना पसंद नहीं करते और जिससे हमारे देश का को इतनी ख्याति भी नहीं मिलती, मतलब अहमियत नहीं मिलती जितने जैसे कहीं पर भी कुछ सम्मेलन होते हैं या फिर कुछ भी जहाँ पे सभी ले लो, सभी देश जो शामिल, शामिल होते हैं तो वहाँ पे ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं मिलती है। हमारा देश भी पूर्णतः स्वच्छ हो सके इसके लिए कई महापुरुषों ने सपने देखे थे और उन्होंने उन्हें, उन्हें साकार करने की भी कोशिश की थी, लेकिन वह किसी कारण सफल नहीं हो पाए। ठीक है, बहुत दिनों से ही स्वच्छता का जो अभियान है वो चलता आ रहा है और बट जो लीडर्स हैं वो चेंज हो जाते हैं। मतलब पहले ये महात्मा गांधी ने चलाया, फिर उसके बाद इंदिरा गांधी ने, ऐसे ही अब ये मोदी जी चला रहे हैं। तो ये, अ, अभियान हमेशा चलता ही रहता है। आज भी हमारे देश के कुछ ही घरों में शौचालय की सुविधाएं हैं। गाँवों में तो लोग आज भी शौ-, शौच करने बाहर ही जाते हैं, जिसके कारण गाँवों में गंदगी फैल जाती है। और शहरों की बात करें तो शहरों में शौचालय तो हैं, लेकिन वहाँ पर अन्य गंदगी बहुत ज़्यादा, जैसे कि फैक्ट्रियों का अपशिष्ट, कूड़ा करकट, गंदे नाले, घरेलू अपशिष्टों को सड़क पर इतनी ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है कि हमारे देश की स-, सड़कें दिखाई ही नहीं देती, सिर्फ कूड़ा करकट दिखाई देता है। कुछ एरियाज, एरिया हैं ऐसे भी, अ, अर्बन एरियाज़ में जहाँ पर ये प्रॉब्लम पाई जाती है बहुत ज़्यादा। हमारे देश को स्वच्छ बनाने के लिए भारत सरकार ने नई योजना बनाई निकाली है, जिसका नाम है swacch Bharat abhiyan रखा गया है। इस अभियान के तहत सभी देशवासियों को इसमें शामिल होने के लिए कहा गया है और उनको स्वच्छता के, अ, ऊपर शपथ लेने के लिए कहा गया है, वो कभी गंदगी नहीं फैलाएंगे।
पर लोग, कुछ लोग ऐसे हैं जो मानते नहीं हैं, हमारे देश को स्वच्छ होने में, स्वच्छता में साथ नहीं देते। तो इसी कारण की वजह से हम, हमारा देश स्वच्छ नहीं हो पा रहा है। तो फ्रेंड्स, यही मेरी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। Thank for watching the video. Please share, like and comment and subscribe my YouTube channel Study Talks by ARSHI SAIFI. Thank you.